गयमा वरदल का रिजर्ट तो पहले हैं मुझे घज़े ही आया क्योंकि मेरे हस्बन का कोलेस्ट्रल बहुत बढ़ चुका था तो जैसे ही गयमा वरदल लॉंच हुआ उसी ताइम कर दा मैं आमने बताया था कि कोलेस्ट्रल के लिए हस्बन को दे सकती है तो मैंने उनको दिया तो उनका 200 की उपर तो कॉलेस्ट्रल और कंटिनीव देड़ वाइन के भाग ही हमने चेक किया तो वह 164 आया था यह सबसे वाला कि दूसना ऐसा दूस है कि कोविड के टाइम जब से कॉलेस्ट्रल कम हो तो कंटिनीव द्यामा वह ले रहे थे तो उसी के बाद कोविड मैं पूरा लागदा हुँ था चुप चुपा के लोग जाते थे और पेशेंस बहुत मतलब बहुत जीवे रप हुए था वोरोना का उस वक्त अब्दावन करना था उनको एक दो दिन किसी एक साथी के साथ हो गए उनकी गाड़ी के पैठ थे और जब शाम को उन्होंनी पहले सबसे पहले आज मुझे बता दीजिए तो सर ने तो मुझे घर्टे कुछ ही बताया लेकिन तीन दिन की बाद उसका रिजल्ट आया तो उसका जो कोविड का परसेंट अफा 24 था और हमारे यहां सर को कुछ भी सिंटम्स नहीं दिखे तो यह अगवान की देख समझू क्योंकि अगर 24 जिसका है और कोई इंसन उसके साथ है तो पता नहीं अगले वालबा क्या हो सकता है तो इसलिए ग्यामा को होड़ बड़ा धाइंस क्योंकि उसमें मेरा परिवार बच्छा आगा